नमस्कार दोस्तो में हूँ जेपी दोस्तो आज जो गारी है हम लोग को पास टाटा आईरस जीप है ब्येस फोर जैसे के गारी का प्रोलम है स्टार्ट नहीं हो रहा है ठीक है तो चाबी जैसे की ऑन है इसको आप करते हैं जाबी ऑन करते हैं ऑन कर देखिए चेक लैट आया चला गया और मलफंक्शनल लाइट अभी अभी ऑन है और बैटो वाल लाइट भी ऑन है और ऑल वाल इन बी और तो हम लोग देखें का शेल्फ मारके गारी क्यूंनी हिस्टाट हो रहा है उसको दोस्तों देख पाया अभी आपने गारी इस्टाट नहीं हो पाया ठीक है तो के लिए अपने लगा लिया है घुरोडा देख करें कि पहले हम यह पर झाइंगे सबसे पहले ऊपर है नहीं तेल चींड किया हुआ करम नोगे हैं बेख करने के बाद यहाँ पर करने के बाद यहां नीचे आएंगे नीचे आने के बाद इस में जाएंगे यहां पर देख पार रहे है यह गारी है आयरेस जीप ठीक है कमरा थलब बलर कर रहा है ठीक है तो यहां पर हम लोग क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहां पर सब्सक्राइब हो चुका है 600 CC इंजिन इसका आयरेस जीप है तो अभी इसको क्या करना पड़ेगा यहां पर करेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट जाने के बाद देखें यह दो अप्सन आया जो मूडूल है इंजिन मेनेजमेंट सिस्टेम वेहिकल लो यह सारा कोड आ रहा है जैसे कि देख पर एक्जोस ग्यास यह फ्लो एक्सिप्स जो भी है मतलब इसमें टेंप्रारी है एक कोड डिलेट हो जाएगा लेकिन इस कोड के वज़े से गारी स्टार्ट का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए ठीक है तो एक बार हम आल डिशी भी द करने के एस से नहीं करना करेंगे नो घंटेजिए अभी करते हैं कि तो फोई करते हैं कि ट्रॉक रे खादभी ट्रॉक ड्नि पन्ण दोस्तो अभी केशा कर दियार नहीं हुँआ है तो एक बार और अध़ican क्लेयर कोसिसते ही मतलब अभी कोई फौर कोट नहीं हैं तो अभी नहीं है तो घ्री कोई फौर नहीं है लेकिन फिर भी इस्टार्ट मीच नहीं हो रहा है लेकिन ओर 1647 प्रब्लम पकरना बहुत भींवれた लेकिन और एक तरीका है फॉल कोट पकरने का अभी क्या करें के हम देखिए एक फॉल कोट आ चुका है फिर से साइद का रीजिन का तारूर खुला होगा तो इसके यह कोट का बज़े से कोई स्टार्ट का प्रॉब्लम नहीं होगा ठीक है तो अभी हम इसको पकरने के लिए ब तल पॉल्हज़ के रेल प्रेशर ठाल ठीक है उसके बाद हम जाएंगे क्या नीचे जाने के बाद आछके जायेंगे इंजिन स्पीट ऑर फिए थीक है इंजीन स underground और यह एक बार एक रेल पैसर टीक है थीर इन्जीन को सिलेट करने के बाद हम तरहेंगे यहांपर थे में पर घ्य हो बार्पेसर तर्गेट अर्प्स पाँच है यहां इसमें दिखाएगा इसमें रेलपेसर कम से कम 200-300 बार बनना चाहिए तभी गारी इस्टाट होगा जैसे कि यहां पर लिखा है 306 तो करेंगा भी एक बार सेल्फ मारेंगे ठीक है अब लोग देखिएगा बार देख अधो रेलपेसर भी नहीं बन रहा है और एक बार यह दिखेंजीन का स्पीड आरपीम बताता है वह यहां पर 0 है तो इसका मतलब लगा हुआ है तो क्रेंग सेंसर अभी चेक करेंगे करेंगे उसका फॉल्ड है क्या लाइगे- दोस्तों देख पार है यहां पर क्रेंग सेंसर रहें ठीक पार है इसको खुलें के इसका वाल्टेज। भी देखेंगे इसमें क्या-क्या भॉल्टेस है थीक है तो वीडियो में सोड़ा बनरेगा कि क्रेंशर है खुड रहे हैं हुआ खुलनेक बात हम इदर से इसको निकल लेते हैं थीक है यह देखें क्रेंश सेंसर का वायर है दो वायर है इसके दो वायर में धाइड़ाई वोल्ट आना चाहिए 2.5 तो इसको अब लोग माल्टी मीटर से चिक कर लेंगे पहले इससे देखने ते पीछे तारूर तो टूटा नहीं है पीछे देख लेते हैं तारूर टूटा नहीं है तार सही है किछके भी देख लेते हैं वारिंग सही है ठीक है तो इसको देख लेते हैं बोल्टेज माल्टी मीटर देना दोस्तों देखिए हम लोग एक तार यहां पर लगा चुके हैं और मल्टी मीटर में आप देखिएग तो और दूसरा भी आम लोग चेकर लेते हैं उसमें कितना बोल्ट आ रहा है तो थोड़ा बना रहेगा दोस्तों देखिए दूसरा भी आम लोग प्रॉप लागा लिया मल्टी मिटर का आर यह भी देख लेते हैं अब लोग कोई चेंज करेंगे चेंज करने के बाद फिर आप लोगो हम स्टार्ट करके दिखाएंगे ठीक है दोस्तों देखिए घारी में आच चुके हैं अभी गा खासन होगे स्टार और वह देखेंगे और भी बाठार है ढोल भी बनना चाहिए यहां पर दिख रहा है मतलब थोड़ा आगे पीछे चलेगा प्रोब्लम नहीं है अभी गारी होगा विल्कुल पर्फेक्ट ठीक है कि अब बंद करें इस्टार्ट करेंगे और अब बंद करें इस्टार्ट करेंगे और कभी वन किया प्रविः प्रोब्लम चाहिए तो इसी तरह वीडियो अच्छा अच्छा पाने के लिए वीडियो को सेयर कीजे और चैनल को नएँ है तो सब्सक्राइब कीजे और वीडियो को लाइक किजे और कॉमेंट किजे आप लोग को किस तरह का वीडियो चाहिए ठीक है दोस्तों और एक बाद दोस्तों आगार किसी को गुरुडा और लेप्टॉप के साथ और सौप्टेर भी चाहिए ताटा महिंद्रा तो किसी भी सौप्टेर चाहिए तो कॉल कर सकते हैं मैं आपको जानकारी दूंगा और मैं भी आपको दिला सकता हूं सब्सक्राइब और ठीक है तो मिलते हैं वीडियो में अगले वीटी में दोस्तों थैंक्स पर वाचिंग